ओम शांति। आज 19 मई 2023 है। श्रेष्ठता क्या है? हम दिन प्रतिदिन श्रेष्ठ बनते जा रहे हैं या नहीं, इसकी परख हम अपने चाल चलन में कैसे कर सकते हैं? आइए इस बात को आज के Slogan द्वारा जानते हैं। मेहनत के साथ महानता और रूहानियत का अनुभव करना ही श्रेष्ठता है। कोई भी कार्य के पीछे हम अपनी मेहनत लगाते हैं और उस मेहनत के बाद सफलता की प्राप्ति होती है तो वो सफलता हमें बहुत सुहावने लगते हैं, क्योंकि उसमें हमने अपनी मेहनत लगाई हुई है। यहाँ पर मेहनत का अर्थ पुरुषार्थ के युद्ध की स्थिति वाली मेहनत नहीं, परंतु यहाँ पर मेहनत का अर्थ है जब हम अपना सेवाओं में तन लगाते हैं, मन बुद्धि न्यू क्रिएशन के इन्वेंशन में लगाते हैं और अपना धन, एनर्जी आदि लगा करके उस सेवा में भाग दौड़ करते हैं, उस मेहनत की बात है। जब इस तरह सेवाओं में अपना तन लगाते हैं, एक एक इंद्रियों को हम अपने सेवाओं में सफल करते हैं, तो हमारी हड्डियाँ नरम होने लगती हैं। हड्डी नरम होना अर्थात हमारे अंदर के अभिमान समाप्त होने लगते हैं और यही नम्रता आती है। और इसी नम्रता का ही जो है स्वभाव संस्कार में जो हम दिखाई देते हैं, वही नम्रता महानता की निशानी है। और जब हम अपने अंदर से अभिमान को समाप्त कर लेते हैं तो आत्मा की सत्य जो स्वमान है वो जागृत हो जाते हैं। स्वमान का जागृत होना अर्थात स्मृति के अंदर रूह के स्वरूप को सदा रखना। जब रूह को स्मृति में रख करके हम कोई भी कार्य करते हैं, संकल्प करते हैं, बोल करते हैं और कोई भी कार्य सेवा आदि व्यवहार में आते हैं, तो उन सब कार्यों में रूहानियत नज़र आती है और यही रूहानियत श्रेष्ठता को प्रत्यक्ष करते हैं। तो मेहनत के साथ साथ जब हम महान आत्मा कहलाते अर्थात नम्रता के साथ साथ रूहानियत को हम अपने जीवन में लाते हैं, यही निशानी होती है श्रेष्ठता की। इससे हम पता लगा सकते हैं कि हाँ, व्यक्ति या आत्मा धीरे धीरे श्रेष्ठता की ओर जा रही है। इसे आज हम परख करेंगे, सारा दिन हम ये देखेंगे मेहनत के साथ महानता और रूहानियत हमारे अंदर कहाँ तक है। ओम शांति।